नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल Dhaker Cricket में। साउथ अफ्रीका के खिलाफ पहले वनडे मुकाबले के लिए भारतीय टीम के कप्तान KL Rahul ने टीम इंडिया की नई ओपनिंग जोड़ी व साथ ही प्लेइंग 11 का ऐलान कर दिया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिरकार टीम इंडिया की तरफ से पहले मुकाबले में ओपनिंग करते हुए कौन-कौन से बल्लेबाज हमें नजर आने वाले हैं, यानी कि क्या होगी टीम इंडिया की ओपनिंग जोड़ी बताएंगे। इसके अलावा आपको पूरी प्लेइंग 11 बताएंगे और साथ ही इस मुकाबले के बारे में तमाम जानकारी आपको देंगे। तो दोस्तों, ये सब जानने के लिए बने रहें इस वीडियो के पूरे आखिर तक। और साथ ही अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें और साथ ही साथ इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें अगर आप भी चाहते कि टीम इंडिया पहले मुकाबले में शानदार परफॉर्मेंस करके एक बेहतरीन जीत दर्ज करे तो। तो दोस्तों, हम बात करें फिलहाल टीम इंडिया के पास कई ऐसे शानदार खिलाड़ी हैं जो ओपनिंग कर सकते हैं। ओपनिंग पेयर के लिए टीम इंडिया के पास फिलहाल पांच ऑप्शन मौजूद है, जहां पर सबसे प्रबल दावेदार इस समय KL Rahul और ईशान किशन नजर आ रहे हैं। तो इसके अलावा दोस्तों यहां पर Rituraj गायकवाड़ भी टीम का हिस्सा है जो कि शानदार ओपनर बल्लेबाज है। तो इसके अलावा ऋषभ पंत भी टीम इंडिया के लिए T20 में ओपनिंग कर चुके हैं। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें यहाँ पर ऑलराउंडर वेंकटेश अय्यर भी शानदार ओपनर बल्लेबाज हैं। यानी कि दोस्तों टीम इंडिया के स्क्वाड में फिलहाल पांच ओपनर बल्लेबाज मौजूद है जो शानदार बल्लेबाजी करके दिखा सकते हैं। खास करके यहाँ पर रोहित शर्मा की जगह कौन सा बल्लेबाज उतरेगा, क्योंकि KL Rahul का तो तय है कि वो यहाँ पर टीम इंडिया के लिए ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। KL Rahul का परफॉर्मेंस आईपीएल में काफ़ी शानदार रहा था, इन्होंने 600 से ज़्यादा रन बनाए थे। लेकिन दोस्तों इसके अलावा बाकी बल्लेबाजों के परफॉर्मेंस की हम बात करें तो उतना अच्छा परफॉर्मेंस रहा नहीं था। Rituraj गायकवाड़ जिन्होंने 350 से ज़्यादा रन बनाए थे, तो वहीं पर इसके अलावा ईशान किशन ने भी 400 से अधिक रन बनाए थे। वहीं पर वेंकटेश अय्यर का परफॉर्मेंस इस साल बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा था। तो वहीं पर ऋषभ पंत का परफॉर्मेंस अच्छा रहा, लेकिन वो टीम इंडिया के मिडिल ऑर्डर में काफ़ी सही है। यानी कि दोस्तों अब सीधी टक्कर यहाँ पर ईशान किशन और Rituraj गायकवाड़ के बीच है कि आखिरकार टीम इंडिया की ओपनिंग इन्हीं दो बल्लेबाजों में से कोई एक करेगा। वहीं पर दोस्तों इसके अलावा हम बात करें भारतीय टीम की तरफ से शानदार बल्लेबाजों की, तो फिलहाल यहाँ पर रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव जैसे दिग्गज खिलाड़ियों के ना होने के बावजूद भी टीम इंडिया की प्लेइंग 11 में कई ऐसे शानदार खिलाड़ी जो शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं। खास करके टीम इंडिया की तरफ से यहाँ पर शानदार बल्लेबाजी कर सकते हैं श्रेयस अय्यर, जिनका परफॉर्मेंस आईपीएल में भी अच्छा रहा था और आईपीएल से पहले टीम इंडिया के लिए उन्होंने लगातार तीन अर्धशतक जमाए थे वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ। ऐसे में यहाँ पर एक बार फिर वो कमाल का परफॉर्मेंस करके दिखा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें यहाँ पर Hardik पांड्या की, जो कि टीम इंडिया के लिए काफ़ी लंबे समय के बाद वापसी कर रहे हैं। यानी कि T20 world cup के बाद हमें Hardik पांड्या एक बार फिर टीम इंडिया के लिए T20 खेलते हुए नजर आएंगे। Hardik पांड्या के परफॉर्मेंस की बात करें तो आईपीएल में गजब का परफॉर्मेंस रहा था। बल्ले से उन्होंने 400 से अधिक रन बनाए थे, तो साथ ही गेंदबाजी में भी कमाल का परफॉर्मेंस किया था और आईपीएल के फाइनल में तो उन्होंने गेंद और बल्ले दोनों से कमाल दिखाया था। ऐसे में यहाँ पर उनसे भी शानदार परफॉर्मेंस की उम्मीद होगी। इसके अलावा ऋषभ पंत जो कि इस टीम के लिए ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करके दिखा सकते हैं, बड़ा रोल निभाते हुए नजर आएंगे हमें ऋषभ पंत भी भारतीय टीम के लिए।
गेंदबाजों की हम बात करें तो गेंदबाजी में भी टीम इंडिया के पास अच्छा खासा दमखम मौजूद है। भुवनेश्वर कुमार सबसे अनुभवी गेंदबाज है, तो वहीं पर कुलचा की जोड़ी एक बार फिर हमें साथ दिख सकती है इस मुकाबले में। कुलदीप यादव और युजवेंद्र चहल टीम के लिए शानदार परफॉर्मेंस करने वाले हैं। तो इसके अलावा आवेश खान भी एक महत्वपूर्ण गेंदबाज साबित होने वाले हैं, क्योंकि उनकी गेंदबाजी भी काफ़ी शानदार रही है। तो चलिए दोस्तों, हम जानते हैं टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों, टीम इंडिया की ओपनिंग जोड़ी की हम बात करें तो यहाँ पर हमें खेलते हुए नजर आएंगे ईशान किशन और KL Rahul. दोनों खिलाड़ी यहाँ पर टीम के लिए शानदार शुरुआत कर सकते हैं। तो इसके बाद नंबर तीन पर हमें दिखेंगे श्रेयस अय्यर। यानी कि दोस्तों शानदार परफॉर्मेंस करना होगा टॉप ऑर्डर के तीनों बल्लेबाजों, यानी कि दोनों ओपनर बल्लेबाज KL Rahul और ईशान किशन को, तो साथ ही यहाँ पर श्रेयस अय्यर को भी बड़ी भूमिका निभानी होगी। इसके बाद दोस्तों नंबर चार पर हमें ऋषभ पंत खेलते हुए नजर आएंगे। ऋषभ पंत का परफॉर्मेंस शानदार है और नंबर चार पर टीम इंडिया के लिए वो कमाल का परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो ऋषभ पंत से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें होगी टीम इंडिया को नंबर चार पर। तो वहीं पर दोस्तों नंबर पाँच पर हमें Hardik पांड्या खेलते हुए नजर आएंगे। Hardik पांड्या यहाँ पर बल्ले और गेंद दोनों से कमाल करते हुए नजर आएंगे, लेकिन बल्ले से वो काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं इस सीरीज़ में, क्योंकि फिलहाल उनका परफॉर्मेंस या यूँ देखा जाए तो फॉर्म काफ़ी शानदार है। तो वहीं पर दोस्तों इसके बाद नंबर छः पर हमें दिनेश कार्तिक खेलते हुए नजर आएंगे। लंबे समय के बाद टीम इंडिया में वापसी करने वाले दिनेश कार्तिक इस मुकाबले में शानदार परफॉर्मेंस करके टीम इंडिया के लिए बेहतरीन फिनिशर का रोल निभा सकते हैं। तो वहीं पर दोस्तों नंबर सात पर हमें अक्षर पटेल दिखने वाले हैं। अक्षर पटेल का परफॉर्मेंस भी काफ़ी शानदार है, तो वो यहाँ पर गेंद और बल्ले दोनों से कमाल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नंबर आठ की हम बात करें तो यहाँ पर हमें कुलदीप यादव खेलते हुए नजर आएंगे। तो नंबर नौ पर हमें खेलते हुए दिखेंगे युजवेंद्र चहल, यानी कि कुलचा की जोड़ी एक बार फिर साथ टीम इंडिया के लिए कमाल करती हुई नजर आएगी। इसके बाद दोस्तों हम तेज गेंदबाजों की बात करें तो नंबर दस पर हमें खेलते हुए नजर आएंगे भुवनेश्वर कुमार, तो नंबर ग्यारह पर दिखेंगे आवेश खान। यानी कि दोस्तों पहले T20 मुकाबले में टीम इंडिया तीन गेंदबाजी ऑप्शन के साथ मैदान पर उतरेगी, तो साथ ही तीन स्पिनर भी टीम इंडिया का हिस्सा होंगे। ऐसे में यहाँ पर मुकाबला काफ़ी दिलचस्प हो जाएगा। वहीं पर दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आखिरकार इस मुकाबले में कौन कौन से खिलाड़ी टीम इंडिया की तरफ से कमाल कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा उम्मीद है तो KL Rahul, ऋषभ पंत, Hardik पांड्या और श्रेयस अय्यर के ऊपर रहने वाली हैं। इन खिलाड़ियों को यहाँ पर शानदार बल्लेबाजी करनी होगी। इसके अलावा पहली बार वापसी कर रहे काफ़ी लंबे समय के बाद दिनेश कार्तिक को भी यहाँ पर बेहतरीन फिनिशर देना होगा। इसके अलावा गेंदबाजी में भुवनेश्वर कुमार, आवेश खान, कुलचा की जोड़ी एक बार फिर कमाल कर सकती है। तो दोस्तों आपके हिसाब से टीम इंडिया की ओपनिंग जोड़ी क्या होनी चाहिए और क्या होनी चाहिए प्लेइंग इलेवन, आप हमें अपनी favourite team favourite playing eleven comment box में ज़रूर लिखें और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।